जी व्यूअर्स, अभी आपने Exercise की और आप लोग अभी हाँफ काँप रहे होंगे, तो थोड़ा सा रिलैक्स हो जाइए। अब हम लोग आपके साथ शेयर करने वाले हैं Healthy Morning टिप, तो चलते हैं टिप की तरफ। जी व्यूअर्स, आज की टिप जो है वो है रेफ्रिजरेटर के बारे में। रेफ्रिजरेटर जो है वो हमारे घर का एक बहुत ही सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ बनता जा रहा है डे बाय डे, और बहुत सारे लोग जो है इसको I think आसानी है, बहुत सारे लोगों के लिए आसानी है। और रेफ्रिजरेटर के अंदर जो बेसिक चीज़ का हम लोग को ख्याल रखना होता है वो उसकी हाइजीन का रखना होता है कि रेफ्रिजरेटर के अंदर किसी तरह की स्मेल ना हो, रेफ्रिजरेटर के अंदर किसी तरह के कीड़े मकोड़े कॉकरोच या कोई इस तरह की चीज़ अंदर ना आ जाए, वो बिल्कुल साफ़ नीट एंड क्लीन रहे, कोई स्मेल ना आ रही हो उसके अंदर से। तो रेफ्रिजरेटर को साफ़ रखना बहुत इंपॉर्टेंट है। दूसरा, उसका जो टेम्परेचर है उसको मेंटेन करना बहुत इंपॉर्टेंट है। जो टिप मैं आपको देना चाह रही हूँ वो ये है कि रेफ्रिजरेटर एंड फ्रीज़र जो है बेस्ट काम तभी करते हैं जब उनके वो टू थर्ड उनके अंदर फिल हुआ हुआ, मतलब खाली खाली फ्रिज और फ्रीज़र्स ना चल रहे हो। बेस्ट काम वो तभी करते हैं जब वो टू थर्ड फिल हुए हुए हों। तो इसका लोग ये भी करते हैं कि अगर फॉर इंस्टेंस आपने इतनी चीज़ें अंदर नहीं रखी हुई तो वो खाली पानी के बोल्स अंदर रख देते हैं, जार्स अंदर रख देते हैं, जग्स अंदर रख देते हैं। क्यों? ताकि रेफ्रिजरेटर का टेम्परेचर जो है वो मेंटेन रहे और रेफ्रिजरेटर में ठंडक जो है वो अच्छी रहे और बिल्कुल कांस्टेंट रहे, ऊपर नीचे ना हो। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है रेफ्रिजरेटर का टेम्परेचर मेंटेन करने के लिए। दूसरी जो बहुत इम्पॉर्टेंट चीज़ है वो मैं आपको बताना चाह रही हूँ वो ये है कि वेजिटेबल जो होते हैं हम लोग उनको फ्रेश रखना चाहते हैं रेफ्रिजरेटर में। डेफिनेटली अब हर कोई हर रोज़ जाके तो वेजिटेबल नहीं ला सकता, इतनी आसानी होती भी नहीं है। तो आप आ, क्या कर सकते हैं, जब आप फ्रिज में आप वेजिटेबल्स रखें तो उनके नीचे आप अखबार बिछा दें, एक नहीं एक से दो तह अखबार की बिछा दें। इससे पता है क्या होगा? इससे ये होगा कि आपके जो वेजिटेबल हैं वो फ्रेश एंड क्रिस्पी रहेंगे। देखा कितनी इंपॉर्टेंट टिप है, रेफ्रिजरेटर रिलेटेड ही टिप्स दे रही हूँ मैं आपको। तो अपने फ्रिज को जो है ना वो आपका जो रेफ्रिजरेटर है उसको बड़े प्यार से ट्रीट कीजिए, उसको साफ़ सुथरा रखिए, उसमें स्मेल ना होने दीजिए, उसको टू थर्ड से ज़्यादा खाली ना, टू थर्ड से ज़्यादा मतलब भरा रहे टू थर्ड, वो हमेशा वन थर्ड खाली हो तो that's all right, इससे ज़्यादा खाली ना हो, ठीक है। चाहे तो खाली चीज़ें भर दें उसके अंदर, लेकिन भरा रखें उसको। थी ये थी हमारी आज की Healthy Morning टिप। और अब वक्त हो चुका है किस चीज़ का वक्त हो चुका है पोल ऑफ the day का, तो चलते हैं पोल की तरफ।
जी व्यूअर्स, आज का जो पोल का सवाल है वो हम मेरा सारी ख़वातीन मर्द सबसे एवरीबडी, ये एक फैमिली का प्रॉब्लम है, एक पूरे घर का एक जिसे कहते हैं ना मेन जो रीज़न जहाँ पे आता है, जहाँ पे हम कहते हैं कि बच्चों की तरबियत थोड़ी सी इफ़ेक्ट हो सकती है, ये पोल का क्वेश्चन जो है ना उस चीज़ की तरफ पॉइंट आउट कर रहा है। और हमारा आज का पोल का जो सवाल है वो कुछ इस तरह है कि क्या बच्चों को साथ बिठा कर टीवी सीरियल्स देखने चाहिए, हाँ या नहीं? अब ये आप इसमें ड्रामाज ले आएँ, आप इसमें सोप्स ले आएँ, सीरियल्स ले आएँ, क्या बच्चों को साथ बिठा के ये सब चीज़ें देखनी चाहिए, हाँ या नहीं में आप हमें जवाब देंगे। अगर आप चाहें तो आप इसकी जस्टिफिकेशन भी दे सकते हैं, definitely we will love to know the justification, लेकिन आपको हाँ या नहीं में जवाब देना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और हमने कुछ लोगों से भी ये पूछा है और पहले उनका जवाब सुनते हैं, फिर आपका जवाब सुनते हैं।
आजकल के दौर में तो गलत।
ड्रामे के ऊपर है, कंटेंट्स के ऊपर है ड्रामे के।
अगर पाकिस्तानी है तो सही है,
देखना चाहिए, कोई मसला तो नहीं।
गलत है।
हाँ, ड्रामा ना देखे तो सही है।
मेरे ख्याल में बच्चों के साथ अच्छे प्रोग्राम देखना मुनासिब रहे।
डिपेंड करता है ड्रामा कैसा है।
यूजली तो बच्चे खुद नहीं देखते ये चीज़।
सही नहीं है, बच्चों पे जो बुरा असर पड़ जाता है।
ज़ाहिर से बच्चों का वो लेवल नहीं होता, बच्चे होते हैं उनको समझ नहीं होती, इसलिए
नहीं होना चाहिए। हर उम्र के लिहाज से प्रोग्राम होने चाहिए कि किस उम्र के लिए कौन सा प्रोग्राम है, तो हर उम्र के लिए हर प्रोग्राम होता भी नहीं है।
मेरा पर्सनल पॉइंट ऑफ व्यू ये है कि ये कोई आ, उनकी हेल्थ एनवायरनमेंट के लिए कोई इतना अच्छा नहीं, मेंटल एनवायरनमेंट के लिए, मेंटल ग्रोथ के लिए कोई इतना अच्छा नहीं।
आजकल तो आपको पता है कि क्या हो रहा है इंडियन ड्रामे की वजह से, तो I don't think so.
मेरे ख्याल में बच्चों के साथ अच्छे प्रोग्राम देखना मुनासिब रहे। बाकी अगर वल्गर वगैरह बहुत ज़्यादा आपको पता है आजकल चल रहा है, तो बच्चे उनके लिए स्पेशली बहुत ज़्यादा उनके मकसद उन पर बहुत बुरा असर पड़ता है।
जी व्यूअर्स, अभी आपने कुछ लोगों के views and point of view सुने, ठीक है, सबकी अपनी अपनी जगह ठीक है, आपके क्या है वो हमें मालूम करने हैं और वो आप हमें कैसे बताएंगे, वो आप हमें ईमेल करके बताएंगे healthy morning at health dash T V dot T V और फेसबुक पे बताएंगे which is W W W dot Facebook dot com slash health T V dot T V. और हमारे फ़ोन लाइन्स अभी ओपन हो जाएंगी क्योंकि अब हमारा नेक्स्ट सेगमेंट है, आपको पता है अब नेक्स्ट सेगमेंट किस चीज़ का है, lifestyle का सेगमेंट है। और अभी हम छोटी सी ब्रेक की तरफ जाएंगे, ब्रेक के बाद हम वापस आएंगे lifestyle के सेगमेंट के साथ। Stay tuned.